जब आदमी कमाता धमाता ना हो और घर में पड़ा रहता हो तो ऐसे में अच्छा अच्छा आदमी भी लेडीज़ की जो बातें होती हैं उन्हीं में इन्वॉल्व हो जाता है और वैसी ही बातें करने लगता है। यही हालत फनी की भी है। तो लेडी मेकअप करती है, उसकी स्टूडियो में गई है रील बनाने के लिए और मेकअप कराने के लिए। वहाँ पर बैठा हुआ है ये और देख रहा है कि मेकअप हो रहा है। अब मेकअप तो टाइम लेता है, तो वहाँ पर जो कहती है अरे तुम लोग इतनी देर देर कै, कैसे बैठ जाते हो मेकअप कराने के लिए, भाई मेरे तुम मर्द आदमी हो, तुम्हें किसने कहा कि तुम भी बैठ जाओ, तुम भी यही सब करो। अब अगर इन सब औरतों की छोटी छोटी बातों में इन्वॉल्व रहोगे तो फिर तुम्हारा यही हाल होना है। और यही वजह है कि आप जो है वहाँ उसको चप्पलें पहना रहे हो, उसके बटन लगा रहे हो। अगर एक बटन लग सकता है तो दूसरा बटन भी लग सकता था, लेकिन नहीं, बटन भी लगाने हैं, चप्पल भी पहनानी है। और जब बीच पर घूमने गए हैं, वहाँ पर जब आए हैं वापस तो सबके पैर ही गंदे हो जाते हैं, वो रेत लग जाती है और वो चुभती भी है, और वो पानी भी ऐसा होता है ना, खारा पानी, वो भी थोड़ा स्किन के ऊपर खुजली सी देता है। तो देखो जब सबके पैर ऐसे गंदे हुए हैं तो इसमें तुम ही मतलब तुम ही एक ऐसे खास हो जो अपनी बीवी के पैर ऐसे धुला रहे हो, साथ में तुम्हारे मम्मी पापा हैं उनके सामने भी इस तरह की हरकतें कर रहे हो। क्या है कि बहुत ज़्यादा टाइम तक अगर लेडीज़ में बैठा रहे ना आदमी और लंबे समय तक रहे तो वो भी लेडीज़ जैसी बातें करने लगता है। ये वही वाली बात होती है। अच्छा, यहाँ बिल्कुल भी आप ये ना समझिए कि मैं लेडीज़ और जेंट्स कुछ ऐसी बात कर रहा हूँ कि भाई लेडीज़ जो है वो ठीक बातें नहीं करती हैं या या गलत तरीके से करती हैं, नहीं, बिल्कुल भी नहीं। पर एक अपना अपना एक एक जेंट्स का भी होता है, एक लेडीज़ का भी होता है, वो हमेशा डिफरेंट रहेगा और रहेगा ही। तो अगर आप बहुत ज़्यादा जो है उनमें बैठते हो तो आपका व्यू का जो थॉट है वो थोड़ा सा इस तरह का जो है हो जाता है जैसे कि फीमेल करती हैं। अच्छा देखो, खुद तो हमेशा दुपट्टा लेके घूमती रहती है और उस दुपट्टे को हटने नहीं देती, खास तौर से कैमरे के सामने, लेकिन किसी को भी अब दुपट्टे के बिना दिखाने में अब इसे बिल्कुल भी परहेज नहीं रहा है। इससे पहले कोई एक व्लॉग के अंदर इसकी सास लेटी हुई थी और वो बिना दुपट्टे के लेटी हुई थी तो इसने ब्लर कर दिया था। इसी तरीके से जो रुकैया आई हुई थी, जो जिस व्लॉग में सामान खोने का ये ड्रामा कर रहे थे, प्रैंक कर रहे थे, उसमें रुकैया जैसी बाहर निकल कर आई थी अचानक ही, तो उसने भी जो है सर पर दुपट्टा नहीं रखा हुआ था और इसने कैमरा उसकी तरफ कर दिया था, तो उसका सर भी इसने ब्लर कर दिया था। तो इस तरीके से ये ख्याल रख रही थी इस बात का कि भाई किसी को भी बिना दुपट्टे के ना दिखा पाए, और बच्चों को भी इसी ने दुपट्टा पहना दिया था क्योंकि यही हिजाबन सबसे ज़्यादा बन रही थी। और आज यही जो है सब कुछ कानून तोड़ती हुई यही नज़र आती है। पहले सबसे पहले तो वहाँ बीच पर जब ये रुखसाना बाजी अपने पैर धुलवा रही हैं और कृष्णा उनको हेल्प कर रहा है पैर धोने में, तो वहाँ पूरे सर नंगे सर, मतलब जरा सा भी दुपट्टा नहीं है उनके सर पे, और इसने व्लॉग में दिखा दिया अपने। दूसरी बार जब इसने प्रैंक किया और प्रैंक करते समय जो इसकी सास थी वो नीचे लेटी हुई थी और हंस रही थी, तो वहाँ पर भी उनका सर खोला हुआ था, लेकिन इसने ना तो ब्लर किया ना वो कट किया। तो धीरे धीरे ये लग रहा है कि ये अब इन सब चीज़ से ऊब गई है और अब इस सबको फ्री छोड़ देना चाहती है, या ये कहिए कि अब ये दिखाने वाली नहीं है। चलिए जब हिजाब की ही बात चली है तो आप एक बात नोट कीजिए, जब भी अपना फ़ोटो शूट कराती है तो अबाया पहनती है, हिजाब पहनती है और उसके साथ में बहुत सारा, थोड़ा बहुत ही बहुत सारा मेकअप लगाती है। और आज भी व्लॉग में इसने यही काम किया, बहुत सारा मेकअप लगा के वहाँ तैयार हुई है पूरे मेकअप के साथ में। और भाई क्या मेकअप किया है, ऐसा लग रहा है कि नागिन सीरियल की हीरोइन को तैयार किया जा रहा है। आंखें बिल्कुल वैसे ही और उतना ही तेज मेकअप, इतना ज़्यादा तेज मेकअप कि उसमें जो है उसका जो स्किन कलर है वो बिल्कुल छुप गया है। जो पुट्टी लगाई गई है उस पुट्टी पुट्टी दिखाई दे रही है, उस पर शाइनिंग शाइनिंग ही दिखाई दे रही है। यहाँ तक कि नाक देखना बहुत मुश्किल हो रही है क्योंकि सारे पे इतनी ज़्यादा पुट्टी लगाई हुई है कि वो सारे कलर एक जैसे दिखाई दे रहे हैं। अगर भाई इसको मेकअप कहते हैं तो भाई मैं तो ये कहूँगा कि ये मेकअप ना ही कराए तो अच्छा है। तो चलिए बात कर रहे थे हिजाब की, तो ये अक्सर जो है जब ये मेकअप करा कर और ये सब करके हिजाब पहनती है और अबाया पहनती है, अपना फ़ोटो शूट कराती है, तो आप ही बताइए मेकअप कहाँ बताया है? जो मुस्लिम औरतें हैं उनके लिए इस तरह से मेकअप नहीं बताया है, तो फिर ये अगर हिजाब फॉलो कर रही है, हिजाब कहाँ फॉलो कर रही है? इसने तो बिल्कुल हिजाब का मजाक बना के रख दिया। जब इसको फ़ोटो शूट करना होता है, जब इसको अबाया पहनना होता है, जब इसको हिजाब का एडवर्टाइजमेंट करना होता है और ये सारी पिक्चर्स बहुत सारे लोगों तक पहुँचानी होती है, क्योंकि इसकी ड्रेसेस देख कर ही लोग बाग दूसरी ड्रेस खरीदें। ऐसे में धर्म का सहारा लेती है, हिजाब का सहारा लेती है और इसी तरह की ड्रेस पहनकर ये फ़ोटोशूट कराती है। अब तो भाई ये कहना ही पड़ेगा कि ये तो सरासर दोगलापन है, बहुत ज़्यादा दोगलापन है और ये आप जो इस्लाम का बहुत ज़्यादा मजाक उड़ा रहे हो इस तरीके से। तो अब देखिए हिजाब की बात चलिए तो मैं एक बात और बता दूं, एक जो इसकी सहेली है जिसने अपने बच्चे के हकीके पे इसको बुलाया था, आप समझ गए आप, मैं बात कर रहा हूँ सुफियान व्लॉग की। तो वो जो निदा है अभी उसने एक प्रैंक किया और प्रैंक क्या किया आपने उसके अंदर कि उसने ये कहा कि मैंने अब हिजाब जो हटा दिया है क्योंकि मेरे बालों में थोड़ी सी प्रॉब्लम हो गई है, तो मुझे मना किया है कि तुम इस तरह से मत करो। और एक ऊपर से विग लगाकर वो वहाँ पर आ गई अपने घर में और उसने सास ससुर सबके सामने आकर बैठ गई। ससुर ने तो उसके साथ में बात तक नहीं करी और सास ने उसको फिर सुनाना शुरू कर दिया इस बात के लिए, जबकि ऐसा नहीं है। उसके घर में उसकी बहुत ज़्यादा इज्जत है, बहुत ज़्यादा वो प्यार करते हैं और उसने यहाँ तक कह दिया कि अगर तुम हिजाब नहीं पहनोगी तो तुम दोबारा इस घर में मत आना। और साथ साथ सास ने ससुर के लिए भी कहा कि क्या तुम ऐसे देख रहे हो, तुम इसको कुछ कह नहीं सकते क्या? पहले तो मैं ये कहूँगा हिजाब का बिल्कुल भी मजाक ना उड़ाया जाए और उसको प्रैंक करने की चीज़ तो बिल्कुल भी है नहीं। और ऊपर से आप अपने सास ससुर, मतलब आप अपने जो पूज्य हैं या ये कहिए जो आदरणीय हैं और जिनकी आप इज्जत करते हैं बहुत ज़्यादा, उनके साथ में प्रैंक करना ना ना ना, ये बिल्कुल सरासर गलत बात है। लेकिन चलिए जो हम अपनी बात कहना चाह रहे थे वो ये कहना चाह रहे थे कि हिजाब को कितना ज़्यादा पवित्र माना जाता है और कितना लोग इसको समझते हैं, ये उसके व्लॉग से भी पता लगता है। और इसको बिल्कुल भी शर्म नहीं है इस बात की। और वहाँ पे हिजाब में वहाँ पे फ़ोटो खिंचवा रही है, फ़ोटो शूट करा रही है हिजाब के अंदर। साथ में वो जो लड़की है ना जो मेकअप करती है और उसके जो साथ में असिस्टेंट है, वो लोग हमेशा हिजाब में रहते हैं। अब हिजाब वाले लोगों के सामने जेंट्स जेंट्स का जाना ठीक नहीं है। फनी है, उसको कुछ पता ही नहीं है, वो लगता है जैसे कि वो तो अब दोबारा से औरत ही बन गया है। जब भी तो हम कह रहे हैं कि औरतों में बैठ के वो भी औरत बन गया है। भाई कुछ शर्म तुम भी करो और तुम वहाँ से बाहर जाओ या वहाँ पर ना बैठो। मैं अपनी एक बात बताता हूँ। अभी हमारे घर में एक सेलिब्रेशन था और हम लोग जो है नज़ीर में सेलिब्रेशन के लिए गए और वहाँ खाना खाने के लिए बैठे हुए थे। तो हमारे सामने वाली टेबल पर एक ऐसे हिजाब वाली लड़की और उसका हस्बैंड और वो छोटे से बच्चे के साथ आई थी, वहाँ बैठी हुई थी। ठीक उसके सामने बैठ के मुझे बड़ा अनकंफर्टेबल फील हुआ। मैंने वहाँ पर अपनी बेटी को बैठाया और मैं खुद दूसरी साइड जाके बैठ गया, जिससे कि मैं उसके सामने ना पड़ सकूं और उस लड़की को भी ज़्यादा अनकंफर्टेबल फील ना हो। मेरे बेटे ने इसलिए पूछा कि अब ये हिजाब में है तो फिर ये यहाँ पर आई है तो ये खाना कैसे खाएगी, तो नेचुरल सी बात है इसको नकाब भी हटाना पड़ेगा। बट देखिए उस लड़की ने हर चीज़ का एहतराम किया और उसने क्या किया, अपना नकाब यानी उसका उसने जो पहना हुआ था उसको एक तरह से पर्दा सा बना के एक साइड डाल लिया और हाफ चेहरा अपना खोल लिया दूसरी साइड से, जिस जिस साइड में वॉल थी, और तब उसने वो सारा खाना खाया। अब देखिए कितना वो अदब कर रहे हैं इस हिजाब का कि रेस्टोरेंट में खाना खाने गए हैं लेकिन वहाँ पे भी इस बात का ख्याल कर रहे हैं कि हिजाब उनके चेहरे से हटे ना। रेस्टोरेंट में जो बाकी लोग बैठे हुए हैं कम से कम उनके सामने वो बेपर्दा ना हो। तो ये है हिजाब का एहतराम, जिससे कि ये बिल्कुल बचती है और बिल्कुल भी ऐसा ये नहीं करती। ऐसा ना करके और इसका मजाक उड़ा के ये तो गुनहगार बन रही है। मुझे ये समझ में नहीं आता कि जिस हिजाब को लेके इसने इतने सारे subscriber बढ़ाए थे और लगातार इतना एडवर्टीजमेंट किया था उस हिजाब का और उसके लिए कई सारी video भी बनाई थी, इवन ट्यूटोरियल बनाया था, तो इसके जो व्यूवर्स हैं, जो इस जो इसके subscriber बने थे, तो उन्होंने इसको अनसब्सक्राइब क्यों नहीं कर दिया जब इसकी ये सारी इस तरह की हरकतें देखते हैं वो। और ये जब डबल मीनिंग बातें करती है, जब ये कई सारे जेंट्स के साथ में बैठती है, जब ये कई सारे जेंट्स के साथ में फ़ोटो खिंचवाती है अकेली, और उसके साथ में ऐसी हरकतें करती हैं जो कि बहुत ज़्यादा शर्मनाक हैं और जो वाइफ हस्बैंड के बीच में रहती है, यानी वो जो किस वाला इंसिडेंट था और वो टी शर्ट वाला इंसिडेंट था, ये सारी चीज़ें करती है। उसके बाद में भी हिजाब का ड्रामा करती है। भाई जो इसके व्यूवर्स हैं वो उनको ज़रूर इसको अनसब्सक्राइब कर देना चाहिए इसके लिए। और मेरे व्यूवर्स इस सब के बारे में क्या सोचते हैं तो वो प्लीज़ comment ज़रूर कीजिएगा। अब देखिए ये जो है कपड़े लेने जा रही है, ये जो है बीच पे लेकर जा रही है, ये बाहर लंच कर रही है, इस सब में रुखसाना बाजी को ले जा सकती है, रेहान को ले जा सकती है, रिजा को ले जा सकती है, बाकी सबको ले जा सकती है। लेकिन वो बेचारा एक लड़का जो वैसे किस्मत का मारा है, सुन नहीं सकता, बोल नहीं सकता, उसको क्यों नहीं लेके जाती है? उसको कपड़े दिलाती है, उसको घुमाती, उसको भी तो समुद्र देखना था ना, उसको भी तो समुद्र दिखाती। उसने कहा मौदा में समुद्र देखा है क्या? ये कौन सा दोगलापन है? ये बिल्कुल समझ से बाहर है। इसकी ऐसी फितरत क्यों है? प्लीज़ आपकी क्या समझ है कहती है इस बारे में, comment जरूर कीजिएगा। अब इसके बाद में सबको लेके पहुंच जाती है सेल के अंदर और वहाँ कह रही है कि अब ये मत कहना कि सास को जो सेल में ले आई है और सेल में से कपड़े दिखा लिए। ना ना ना, हम तो बिल्कुल भी नहीं कहेंगे, हम तो बिल्कुल भी नहीं ये कहेंगे कि तुम यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ प्रमोशन के लिए आई हो, क्योंकि आपको प्रमोट करनी है ये सेल, कि भाई सबको बताना है कि यहाँ पर भी सेल लगी हुई है तो आप आ जाइए, कितने की सेल लगी हुई है, इतना पढ़ पढ़ के बताया है। यहाँ तो पचास परसेंट की सेल लगी हुई है, यहाँ फिफ्टीन परसेंट की सेल लगी हुई है। तो तुम्हारा प्रमोशन का प्रमोशन हो जाएगा और साथ साथ खरीदारी की खरीदारी हो जाएगी, जो कि बेसिकली डिस्काउंट क्या बिल्कुल ही लो रेट पे हो जाएगी। तो आज की डेट में तुम्हारी हरकतें सब अच्छी तरह से समझ गए हैं कि कब तुम प्रमोशन के लिए काम करती हो और कब जो है सस्ते में काम करती हो पटरी वाला, और कब जो है सास और माँ में फ़र्क करती हो। तो इसलिए कहने वाली तो कोई बात नहीं, सब लोग आप आज की डेट में पूरी अच्छी तरह से समझते हैं इस बात को। और ऊपर जाके भी फिर दोबारा फिफ्टी परसेंट का नाम लेती है। और ये सब लोग जो इसको अच्छी तरह से, क्योंकि इन्होंने बुलाया है तो जानते तो हैं ही, तो वो उसी तरह से व्यवहार कर रहे हैं। देखिए मैडम को बुलाया था ईश्वर कलेक्शन वाले ने और इसको बुलाया है ये बालाजी वालों ने, नाम हम जानबूझ के चेंज कर रहे हैं। तो ये दोनों का ही प्रमोशन है, दोनों ही ये बताना चाह रही हैं कि यहाँ यहाँ सेल लगी हुई है तो आप लोग आ सकते हैं यहाँ पर। पंद्रह अगस्त पे तो सब जगह सेल लगी रहती है, तो इनके बहकावे में ना आए, जो आपको अच्छा लगे वहां से खरीदें। अब देखिए जो ये दिलवाना चाह रहे थे वो बिल्कुल भी रुखसाना बाजी को पसंद नहीं आ रहा था, तो इसलिए वो जो है उसका मुंह जो है ऐसे ही हो रहा था और मूड भी ऐसे ही था। तो ऐसे में जो कहते हैं क्या हो गया, कुछ पसंद कर ले, कुछ अच्छा नहीं लग रहा। और जब उसको अपनी पसंद का मिला तो तब जाके वो खुश हुई। और सूट करते करते बार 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 फिफ्टीन परसेंट ऑफ है, यहाँ पे ट्वेंटी परसेंट ऑफ है, लगातार सेल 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 की बात कर रही है। आजकल फनी जो है कुछ भी कहने से बाज नहीं आता है, साफ साफ कह रहा है कि भैया हमारे यहाँ एक और जो है बालाजी खुलने वाला है, इतने कपड़े तो ऑलरेडी अपने घर में हैं। कहने का मतलब यह है कि एक शोरूम खुल जाएगा, इतने कपड़े उसके घर में हैं। अब रुखसाना ने पहली बार जो cold coffee P. अब देखो ये भी सारे लोग यहाँ पे पी रहे हैं, खा रहे हैं, क्योंकि टाइम बहुत ज़्यादा डॉक्टर के पास जाने के लिए, तो इसलिए जो यहाँ पर आके चाय पीने के लिए। अब देखिए ये सारा अभी तो मीठा चल रहा है ना, इससे पहले खाना भी इन्होंने जो खाया था गुजराती था, उसमें भी मीठे का काफ़ी कंटेंट भी होता है और बहुत ज़्यादा फ्राइड आइटम भी होते हैं, और उसके साथ में वो मीठा देते भी हैं, यानी स्वीट्स जो है दो से तीन स्वीट वहाँ पे वो देते हैं। और जिस रेस्टोरेंट में ये लोग खाना खाने गए थे ना, इसमें ये अक्सर जो है ये जाते हैं जब भी कोई बाहर से आता है। हाँ ये लोग पहले भी आए थे तो तब भी उसी रेस्टोरेंट में लेके गए थे। और बार बार लेके जाने का जो रीज़न है ना, जब ज़्यादा लोग होते हैं तो वहाँ क्या फिक्स रेट है, वहाँ पर आप फिक्स रेट की थाली है, वहाँ पर जितना मर्जी खाइए थाली में, लेकिन वो रेट उनके फिक्स हैं। और रुखसाना भी इनके देखम देख जो है ना कॉफ़ी पी रही है, लेकिन क्या है उसको कड़वापन तो लगेगा ही, क्योंकि फर्स्ट टाइम वो कोल्ड कॉफ़ी पी रही है। तो उसका फेस देख के हंसे जा रही है हंसे जा रही है, अरे भाई तुमने भी तो यही हरकतें करी थी हैदराबाद जाके। और ये देखिए वैसे तो इतनी तैयारियां चल रही है, लेकिन अब इनको चिंता हो रही है इस बात की कि अम्मा वगैरह के जो सूट लेकर आई हैं, ये कपड़ा लेकर आई हैं, और कपड़ा लेके आई हैं तो वो सिलेगा, और सिलेगा तभी जाके वो वहाँ पे उद्घाटन में या स्टूडेंट के नेम रिवील करने की जो सेरेमनी होगी उसमें वो पहन पाएंगी। अब इसके लिए जो है कौन आ गई, जो बड़ी माता जी है ना, अब उनका चलेगा। अब वो जो है कोशिश कर रही है कि भाई ठीक है दे दो, चारों सूट दे दो, उसी दिन दे दो। इनकी ना कोई प्लानिंग रहती है ना कुछ रहती है, बस ऐसे ही चलता है। अभी देखिए कपड़े जो लाई है ये अपने घर में भी दिखा सकती थी, लेकिन नीचे आके दिखा रही है, क्योंकि जो सास ससुर है ना उनके सामने ये सब हरकतें नहीं करनी थी। और भाई लड़की का एटीट्यूड तो देखो, पहले भी वो जो है बैग को इतना फोकस कर रही थी, यानी कैरी बैग जो था, क्योंकि वो ब्रांडेड था ना तो इसलिए इतना फोकस कर रही थी। आज फिर जब सूट दिखा रही है तो पहले कैरी बैग उठा के लेकर आई है, उसके अंदर सूट रखा है, और फिर दोबारा से निकाल कर दिखा रही है कि भैया इस ब्रांड का ये सूट लेकर आई हूँ। जैसा कि हमने पहले बताया था, जब से ये कोचिंग गई है इसके एटीट्यूड और इसके बिहेवियर इन सब में फ़र्क आ गया है। इवन then जो इसकी लाइकिंग है यानी पसंद है उसमें भी फ़र्क आ गया है। अब ये चाहती है कि वो पहले जैसे कपड़े ना पहने और साथ साथ ब्रांडेड कपड़े पहने। तो एक तरफ तो उसको सेंस आई है कि ड्रेस सेंस जो कैसी होनी चाहिए, और दूसरी तरफ एटीट्यूड इस बात का भी आ गया है कि शो ऑफ करना है। और पता नहीं कितना गंदा सा सूट लेकर आई है उसके लिए, ये बिल्कुल भी अच्छा नहीं लग रहा। ऑफ वाइट का मतलब ये नहीं कि आपको नहीं मिल पाई अच्छी वैरायटी तो आप ये उठा लाए। एक बार फिर मैं ये कहूँगा कि भाई वो सारे के सारे जो लेडीज़ में बैठ के लेडीज़ वाले काम करता है, सूट भी दिखा रहा है, बताओ एक एक सूट। अरे ये ठीक है लेडीज़ के सूट हैं, वो कैसे हैं, किस कपड़े के हैं, किस कलर के हैं और क्यों करके उन्होंने वो चूज़ किया है, ये लेडीज़ ज़्यादा बेटर तरीके से बता सकती हैं। तुम्हें क्या ज़रूरत है इन सब चीज़ों को इन्वॉल्व होने की। इसी को कहते हैं जैसी संगत वैसी फितरत। और डब्बा जानबूझ के एक ऐसा सूट देना चाह रही है जो उसको पसंद नहीं है कि नहीं अम्मी ये वाला सूट ले लो, तुम ये वाला सूट ले लो। अब बताइए दिखाने के लिए जो है नंद का सूट लेके आई, वैसे नंद के बिल्कुल भी साथ नहीं चलती ना, उसके साथ में उसके तरीके से निभाती वहाँ पर। और ऐसा लगता है कि इसको मेकअप से थोड़ा सा ये इंस्पायर्ड है, पाकिस्तानी जो शादियों में होता है ना उससे इंस्पायर्ड है कहीं ना कहीं। वो मेकअप जो है ना बहुत ज़्यादा ग्लॉसी मेकअप करते हैं। और अम्मी के घर एक बार गई तो इतनी ज़्यादा घंटियाँ बजाई कि जो ना वो इरिटेट हो गई, और उसने कहना पड़ा कि भाई तुम क्या घंटी जला दोगी, भैया घंटी जल जाएगी तो ये तो लगवाने वाली है नहीं, क्योंकि ये घर किसका है, ये बड़े भाई का है, और भाई जो है वो बदलवाएगा। पता नहीं इसका ये बचपना जो है कब ख़त्म होगा पैंतीस साल की औरत का। इसलिए मेकअप करा के वापस आई तो फिर जो है तमीज़ से बात कर रही है, अरे खोलो और बाहर से आवाज़ दे रही है। और ये देख लीजिए खाना, फिर दोबारा से वही बिरयानी है जो सबके सब लोग खाएंगे यहाँ पर। हेल्दी खाने का तो इनका ड्रामा होता है कि भी हम सिर्फ अंडा ही खा रहे हैं। एक बार दिखा रही थी फ्रूट्स और ये मतलब सैलेड दिखा रही थी कि मैं यही खाती हूँ। चलिए इनकी ड्रामेबाजी तो बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा हो रही है। आपको क्या इसके ऊपर comment करना है, प्लीज़ comment करके बताइएगा इनकी ड्रामेबाजियों के ऊपर। और ये पॉडकास्ट आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक कीजिए, subscribe कीजिए, शेयर कीजिए। Thank you, धन्यवाद, शुक्रिया।